Hello everyone, welcome to Chanakya IAS Academy Patna 69th BPSC PT crash course session. Abhyuday series में हम अगेन इस सेशन में history का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं and that is related to Harshavardhana, that is Harsha. अब स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। तो अगर हम बात करते हैं harshavardhana, जिससे कि BPSC आपको प्रीवियस ईयर में भी काफ़ी सारे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछ चुकी है, तो हम इस सेशन में इतना डिटेल्ड में इसको डिस्कशन करेंगे ताकि आपका इससे रिलेटेड, harshavardhana से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन BPSC पूछता है तो आप इजीली अटेम्प्ट कर पाए। तो harshavardhana के बारे में फर्स्ट अगर हम बात करें तो he was the last ruler of Vardhana empire, जो वर्धान साम्राज्य के अंतिम शासक थे। Harshavardhana who unified most of northern India and rule for four decades from his capital Kanyakubja, कि वह पूरे ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि नॉर्दर्न इंडिया को यूनिफाई कर चुके थे और लगभग चार डिकेड तक वो रूल करते हैं, मतलब चार शताब्द तक वो चार दशकों तक रूल करते हैं अपने। उनका जो कैपिटल रहता है दैट इज कॉल्ड कन्याकुब्जा, उनकी राजधानी रहती है। आप इस मैप में अगेन देख सकते हैं जो harshavardhana के टाइम में जो नॉर्दर्न इंडिया है स्पेशली उसका यूनिफिकेशन harshavardhana ने करके रखा था। और यह जो यहाँ पे जो इसके फ्यूडेटरीज रूलर्स थे वो भी काफ़ी हेल्प किए थे harshavardhana को इस नॉर्दर्न इंडिया को यूनिफाई करने में। तो आपको ये याद रखना है कि किस एम्पायर से बिलोंग करते हैं, तो ये वर्धान एम्पायर के लास्ट रूलर थे। अब एडमिनिस्ट्रेशन की हम बात करें तो जो harshavardhana का जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो ऑलमोस्ट फॉलो कर रहे थे जैसा कि गुप्ता पीरियड में था। His administration was similar to that of administration of Gupta empire, की जो उनका प्रशासन था वो गुप्त साम्राज्य के प्रशासन के लगभग समान था। यहाँ भी कोई स्लेवरी नहीं हुआ करता था एम्पायर में। His empire also took care, good care of the poor, कि जो भी पुअर लोग होते थे उनका भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा जाता था harshavardhana के एम्पायर में। और कोई गुलामी प्रथा नहीं थी, स्लेवरी का कोई सिस्टम यहाँ पे गुप्ता सॉरी harshavardhana के टाइम में नहीं देखा गया था। He did not impose heavy taxes, again कि जैसा कि गुप्ता एम्पायर के दौरान देखा यहाँ भी बहुत ज़्यादा हेवी टैक्सेस इंपोज नहीं किए जाते थे। He also maintain cordial relation with Chinese, कि उनका चाइनीज के साथ भी harshavardhana का काफ़ी अच्छा रिलेशन रहा था, काफ़ी ज़्यादा ट्रेड वगैरह भी होता था। और जो फेमस चाइनीज मॉन्क थे हुएनसांग, वह एट इयर्स गुप्ता एम्पायर में रहे थे, सॉरी harshavardhana के टाइम में वो harshavardhana के एम्पायर में, वर्धान एम्पायर में अपने आठ साल उन्होंने बिताए थे। Harshavardhana build a strong army, और इसी के साथ साथ चूंकि वहाँ पे इसके फ्यूडेटरी जिसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे, लोगों का भी सपोर्ट था, दैट्स वाई वह जो है harshavardhana ने काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग आर्मी बना रखा था ताकि नॉर्दर्न इंडिया को वह यूनिफाई करके रख सके।
अब बात करते हैं जो भी इंडिपेंडेंट रूलर्स है, जैसा कि जस्ट मैं डिस्कस कर रहा था, collectively known as Mahasamantas, paid tribute to Harshavardhana and also help him by supplying military enforcement. कि आखिर इतने नॉर्थ बड़ा नॉर्दर्न इंडियन जो एरिया है उसको कैसे वह यूनिफाइड करके रख रहा था। तो जो भी इंडिपेंडेंट रूलर्स थे वो भी HARSHVARDHANA को काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन देते थे, ट्रिब्यूट देते थे, जिन्हें महासामंता कहा जाता था। और वो प्ले अथी क्या कह सकते हैं, कंट्रीब्यूशन करते थे in the reinforcement of military supply. कि जब अगर HARSHVARDHANA को जरूरत पड़ता था वो तो मिलिट्रीली भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते थे, अपने आर्मी को भेज देते थे वहाँ पे, मिलिट्री को भेजते थे HARSHVARDHANA के हेल्प के लिए। तो दैट्स वाई यह एक मेजर कारण था कि HARSHVARDHANA इतने लंबे पीरियड तक, चार दशक तक उस नॉर्दर्न इंडिया पर रूल किया। This play an important role in expansion of Harshavardhana empire. और इसी का एक यही एक आ, कह सकते हैं कि मेजर फैक्टर रहा है कि जो HARSHVARDHANA का एम्पायर है वो काफ़ी ज़्यादा नॉर्दर्न इंडिया में फ्लरिश किया और लंबे समय तक यह यूनिफाइड रहा। आर्ट एंड एजुकेशन की हम बात करते हैं। अगेन जो HARSHVARDHANA थे वो खुद ही एक बड़े, बहुत बड़े ऑथर थे जिन्होंने बहुत सारे संस्कृत प्ले लिख रखे थे। जैसे तीन जो इंपॉर्टेंट है आपका, नागनंदा, रत्नावली एंड प्रियदर्शिका, ये जो तीन इंपॉर्टेंट संस्कृत प्ले हैं वो HARSHVARDHANA के द्वारा ही लिखे गए हैं। ऑल्सो फेमस इंडियन राइटर जो थे that is called Banabhatta, also serve as Asthana Kavi, poet, primary poet of this kingdom. कि इस HARSHVARDHANA का जो किंगडम था उसके जो प्राइमरी पोएट थे वो बाणभट्ट थे in the court of HARSHVARDHANA. और ये बाणभट्ट ने ही हर्षचरित्र लिखा था जिसमें HARSHVARDHANA के टाइम पीरियड के बारे में काफी ज्यादा डिटेल्ड में बताया गया है। हर्षचरित्र रिटन बाय बाणभट्ट, जिसमें HARSHVARDHANA के बारे में डिटेल्ड में बताया गया है। उसके बाद बात करते हैं हम सोसाइटी एंड रिलीजन का। तो कास्ट सिस्टम अगेन प्रिवेलेंट था अमंग द हिंदूज, और जो कास्ट सिस्टम था या वर्णा सिस्टम था अगेन डिवाइडेड था ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय एंड शूद्रा। सॉरी, यहाँ पे आपको सेकंड क्षत्रिय होना चाहिए, then later on Vaishya and Shudra, which among them had their own sub caste. और इन सब के अंदर में भी सब डिवीजन था, सब कास्ट प्रिवेलेंट था। जो स्टेटस था वुमेन का उस HARSHVARDHANA के टाइम ऐसा बोला जाता है कि डिक्लाइन कर गया था compare to the liberal era of earlier times. के अर्लियर टाइम्स के अगर कंपेयर करते हैं तो HARSHVARDHANA के टाइम में वुमेन का जो कंडीशन था उसमें डिटोरिएशन देखने को मिल रहा था। सती प्रथा काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो चुका था। Widow remarriage was not allowed in higher caste, के जो अपर कास्ट होते थे उसमें विडो रीमैरिज को अलाउ बिल्कुल भी नहीं किया जा रहा था ड्यूरिंग HARSHVARDHANA टाइम।
Again Harsha was the worshipper of Shiva in the beginning but later become a Mahayana Buddhist. कि अगर अपने इनिशियल लाइफ में जब वो अर्लियर किंग बनता है तो वह शिवा को फॉलो करता है, but later on Mahayana Buddhism को HARSHAVARDHANA फॉलो करने लगता है। बट ऐसा नहीं है कि महायाना बुद्धिज्म को फॉलो करने लगता है तो वह दूसरों रिलीजन, दूसरे जो फेथ हैं उसमें वो बिलीफ नहीं करता। वो काफ़ी ज़्यादा टॉलरेंट पर्सन रहता है, जो भी दूसरे धर्म है उसके प्रति काफ़ी सही सुन रहता है वो। With a view to popularize and propagate the doctrine of Mahayana Buddhism, Harsha arranged at Kanyakubja a great assembly which was presided over by Hiuen Tsang. अब इसी की महायाना बुद्धिज्म जब वो ऑप्ट करता है तो उसके टीचिंग को स्प्रेड करने के लिए वह कन्याकुब्जा जो कि कैपिटल रहता है उसका, वहाँ पे एक बहुत बड़ा असेंबली का सभा का गठन करता है, जिसका जो प्रेसिडेंट बना दिया जाता है वो हुएन सांग, जो कि चाइनीज ट्रेवलर रहते हैं और लगभग आठ साल अपना लाइफ का वो HARSHAVARDHANA के एम्पायर में व्यतीत करते हैं उनके टाइम में, ताकि वह जो भी महायाना बुद्धिज्म से रिलेटेड टीचिंग है वो दूसरे एरियाज में फैला सके। अब कुछ देख सकते हैं आप पी वाई क्यू, ये बहुत ही छोटा टॉपिक था। पी वाई क्यू में आप देख सकते हैं who has written Harshacharita, again जैसा जस्ट हमने डिस्कस किया बाणभट्ट ने लिखा था। We Chinese traveller visited India during HARSHAVARDHANA time, तो Chinese traveller that is Hiuen Tsang जो था चाइनीज ट्रेवलर था जो HARSHAVARDHANA के टाइम में आता है और अब लगभग एट ईयर्स वह HARSHAVARDHANA के एम्पायर में व्यतीत करता था। तो ये था आपको HARSHAVARDHANA से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जिससे कि BPSC ऑलरेडी कुछ क्वेश्चन पूछ चुका है और अगर इससे क्वेश्चन पूछता है तो इस सेक्शन से आपके क्वेश्चन आसानी से डील हो जाएंगे। तो ये था हमारा ABHYUDAYA सीरीज में एंशिएंट history से related last chapter. After that हम मिडिवल history को कवर करने वाले हैं, उसमें हम अगेन सीरीज देखेंगे। सो आप कंटिन्यू हमारे साथ बने रहें। ABHYUDAYA सीरीज में हम आरंभ से अंत तक आपके बने हुए हैं और कमेंट में आप ज़रूर बताएं कि हमारा ये सेशन आपको कैसा लग रहा है, आपके लिए कितना बेनिफिशियल है और आप क्या अधिक एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं हमसे। हम उसे पूरी कोशिश करेंगे कि कवर करें। So that's all for today, thank you.